हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr Upasana Tyagi वेलकम करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel doctor mom remedies में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या पीरियड्स के समय बाल धोने चाहिए या नहीं, और क्या इसकी वजह से प्रेगनेंसी नहीं रुकती है आगे जाके। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, औरों के साथ शेयर कीजिएगा। कोई क्वेरी हो आप कमेंट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑन कर दीजिए कि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। और अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पीरियड्स के समय बाल धो देने से आपका, आप इनफर्टाइल हो जाती है एक महिला। इनफर्टाइल मतलब उसकी फर्टिलिटी खत्म हो जाती है, वो आगे जाके माँ नहीं बन पाती। इस तरह के मुझे एक दो क्वेश्चंस रिसीव हुए और ये एक ऐसा मिथ है जो लोगों के बीच में है। कभी-कभी मुझसे लोग इसके बारे में क्वेश्चन भी करते हैं, तो मुझे लगा कि मुझे इसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनानी चाहिए। पीरियड्स के समय बाल धोना मतलब हाइजीन मेंटेन करना। क्या किसी भी तरह की हाइजीन, साफ सफाई मेंटेन करने से आप आगे जाके बांझपन का शिकार हो सकती हैं? आप खुद कॉमन सेंस से ये बात सोच के देखिए, नहीं। लेकिन फिर भी ये आपने बहुत सुना होगा, हो सकता है आपके घर में बड़े बुजुर्ग ये बात बोलते हों। तो इसके पीछे का रीजन क्या है उसके बारे में बात करते हैं। जब पहले जमाने में, पुराने टाइम में पीरियड्स के समय बाल धोए जाते थे तो ये माना जाता था कि जब पीरियड्स में अगर आप बाल धोते हैं तो आप इनफर्टाइल हो जाएंगे, आपकी फर्टिलिटी अफेक्ट हो जाएगी, आपको आगे जाके बच्चे नहीं होंगे, आपका गर्भ जो है, आपका यूट्रस जो है वो स्वेल हो जाएगा, उसमें सूजन आ जाएगी और आपकी जो फर्टिलिटी है वो कंप्लीटली चली जाएगी, उस यूट्रस में प्रेगनेंसी नहीं रुक पाएगी। ऐसा माना जाता था और बोला जाता था कि इसलिए पीरियड्स के समय महिलाओं को बाल नहीं धोने चाहिए। अब इसके पीछे का लॉजिक क्या है? अब किसी ने कह के तो कोई मरा नहीं है कि भाई पीरियड्स के पीछे बाल नहीं धोने का ये लॉजिक था, तो क्योंकि पुश्तों से बात कन्वे होती चली गई और इसमें यह आया कि भाई क्योंकि यूट्रस स्वेल हो जाता है फिर वो महिला प्रेग्नेंट नहीं हो पाती, इसलिए बाल नहीं धोने चाहिए। इसके पीछे का जो रीज़न है वो कम्प्लीटली ऑपोजिट है इसके। जब पहले ज़मानों में नहाया जाता था तो जो रिवर्स वगैरह होती हैं, नदी होते थे, तालाब होते थे, उन एरियाज में जाके नहाना पड़ता था। जब वहाँ पे नहाते थे तो पहले तो वहाँ का टेम्परेचर, वो जो पानी होता था वो बहुत ठंडा हुआ अगर, तो ऐसा देखा जाता है ना कि जब बहुत ठंडा एकदम से पानी डालते हैं तो उसकी वजह से ब्लड सर्कुलेशन थोड़ा सा धीमा हो जाता है। तो ये माना जाता था कि अगर आप बहुत ठंडे पानी से नहाते हैं तो उसकी वजह से ब्लड का सर्कुलेशन डिक्रीज हो जाएगा और वो आपके पीरियड्स वाले फ्लो को भी डिक्रीज कर देगा। एक तो ये इसके पीछे का एक लॉजिक रीजन है।
दूसरा कि पहले जो है जो नदी ना, जो नदी तालाब होते थे उसमें जानवर भी नहाते थे, उसमें लोग भी नहाते थे, कॉमन होते थे वो, मतलब पूरा का पूरा गांव, पूरा का पूरा जितना एरिया है वो उसी पानी में नहा रहा होता था। वो पानी क्लीन नहीं होता था, उसमें कितने इन्फेक्शंस हैं क्या है। तो जब महिला अपने प्राइवेट एरिया को उसे क्लीन करती थी तो पीरियड्स के समय में वैसे ही वहाँ से ऑलरेडी ब्लड आ रहा है, तो हाइजीन और अच्छे से मेंटेन करने की ज़रूरत है। तो वहाँ पर क्लीन, वो वाटर क्लीन ना होने की वजह से, वो वाटर साफ ना होने की वजह से या उस वाटर में अलग तरह के इन्फेक्शन होने की वजह से ज़्यादा चांसेस होते थे कि महिला को इन्फेक्शन हो सकते थे। अब क्योंकि ये इन्फेक्शंस हो सकते हैं तो ये इन्फेक्शंस आपके पूरे रिप्रोडक्टिव सिस्टम में भी फैल सकते थे और रिप्रोडक्टिव सिस्टम में अगर इन्फेक्शन फैलेगा तो वो कहीं ना कहीं प्रेगनेंसी को अफेक्ट कर सकता था। तो ये सारा रीज़न था, लॉजिकल रीज़न है ये उस चीज़ के पीछे। अब करंट सिनेरियो की बात करते हैं, क्या आप तालाब में जाके नहाती हैं, क्या आप रिवर्स में जाके नहाती हैं? नहीं, अब सबके यहाँ वॉशरूम्स हैं, सब अपने एक बाल्टी दो बाल्टी साफ पानी लेते हैं और उसी से नहाते हैं। तो सबसे पहली बात ये वाला तो कॉन्सेप्ट खत्म हो गया कि उसमें जानवर भी नहा रहे हैं, ऐसा तो नहीं है। दूसरी चीज़ कि आप बहुत लंबा ट्रैवल करके तो जाती नहीं है अब नहाने के लिए, आपको वहाँ पर कितना भी आप जाएं, कितनी भी दूर अगर हो तो आपका वॉशरूम कितनी दूर होगा, आपके घर के अंदर ही होगा ना। तो ऐसा तो नहीं है कि वहाँ पे जानवर भी नहा लेंगे, ऐसा तो नहीं है कि और लोग भी आपके साथ नहा लेंगे, ऐसा तो नहीं है। तो वो जो पानी है वो कम्प्लीटली क्लीन है नहाने के लिए। दूसरा, यूट्रस स्वेल हो जाता है, ये बिल्कुल ही गलत है। पानी से कभी भी आपका यूट्रस बाहर से अंदर का स्वेल नहीं हो जाएगा कि आपने अपने सर पे पानी डाला और उससे आपका यूट्रस स्वेल हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। ये तो कम्प्लीटली रॉन्ग है, कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है इसके पीछे, कम्प्लीटली रॉन्ग है ये। नेक्स्ट जो चीज़ थी कि ब्लड सर्कुलेशन थोड़ा, तो अगर आपने नोटिस किया होगा कि अब जो लोग नहाते हैं ऐसा तो नहीं है बहुत ठंडे पानी से नहा लेंगे या बहुत गर्म पानी से, नॉर्मल तासीर के पानी से आप नहाते हैं जिसको आप इजीली बियर कर पाते हैं। हेड के ऊपर बहुत ज़्यादा गर्म या बहुत ठंडा पानी नहीं डालते हैं, नॉर्मल तासीर का पानी डालिए, उससे नहाइए तो किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। पीरियड्स के समय में आप बाल एब्सोल्युटली नॉर्मली धो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इवन अगर आप अच्छी हाइजीन मेंटेन करते हैं तो इन्फेक्शन होने का खतरा और कम हो जाता है। सर्विक्स ओपन है, वहाँ से इन्फेक्शन अंदर के रिप्रोडक्टिव पोर्शंस में जाने का खतरा ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसलिए इस टाइम पे गुड हाइजीन को मेंटेन कीजिए, प्रॉपरली नहाइए, प्रॉपरली हेयर वॉश आप कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो I hope इस वीडियो में वो क्लियर हो गया होगा। जो पीरियड रिलेटेड मिथ है ये कम्प्लीटली मिथ है, एक भ्रांति है जो पुराने समय से चली आ रही है। किसी ने ये नहीं सोचा कि पुराने समय में अगर ये बात कही गई थी तो उसके पीछे का लॉजिक क्या था। पहले समय का लॉजिक अलग था, अब वो समय नहीं रहा है। न, आप तालाब वगैरह में, नदी में नहीं नहाते हैं, कॉमन पानी नहीं यूज़ करते हैं, जानवर भी उसमें नहीं नहाते हैं, आप साफ पानी यूज़ करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है और ना ही वो पानी बहुत ठंडा होता है। सो I hope ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। Thank you so much.